लेकिन मेरे कान तब खड़े हो गए जब वही व्यक्ति अगले दिन फिर एटियम में पहुंचता है और दुबारा से सो रुपे निकाल कर ले जाता है और यह सिलसिला कई दिनों तक यूँ ही चलता रहा उसमें मुझे कुछ अजीव लगा लेकिन मेरी यह शंका निराधार साबित होई क्यूंकि वह आदमी तो एक फोजी था एक दिन मैंने हिम्मत करके उससे पूछी लिया फोजी साब मैं हर रोज देखता हूँ आप आते हो शाम को सो का नोट निकाले जाते हो यदि आप चाहो तो एक बार में ज्यादा पैसे भी निकाल सकते हो और आपका कई दिन का खर्चा चल सकता है लेकिन आप सो का नोट ही क्यों निकालते हो जवान, मेरा जो यह अकाउंट है न, जब भी मैं इसमें से पैसे निकालता हूँ, मेरी पत्नी के पास एक मैसिज जाता है क्योंकि कश्मीर का महाल तो आपको पता ही है, और मोबाइल सर्विसिज और इंटरनेट तो यहां रोजी बंद हो जाता है तो इसी बहान मेरी पत्नी को, मेरे घरवालों को पता चल जाता है कि मैं भी जिन्दा हूँ और मैं बिना किसी फिकर के अपने देश की रक्षा करता हूँ बस इसी लिए रोज सिर्फ सौर पे निकालता हूँ जजबातों को पिगला कर रगों में लोहा भरना परता है भारत मा का फोजे बनता है जैहिम जैहिम